नमस्कार, मैं प्रीति, आप देख रहे हैं Asia News India. अट्ठावन हजार ग्राम प्रधानों पर मेहरबान योगी सरकार लेगी कुछ अहम फैसले। यूपी सरकार राज्य के अट्ठावन हजार एक सौ नवासी ग्राम प्रधानों के वित्तीय व प्रशासनिक अधिकार बढ़ाने जा रही है। इस अधिकार फैसले के तहत वह ज्यादा आसानी से गांव के विकास के लिए फंड जारी करा सकेंगे। इसके अलावा इनमें ग्राम प्रधानों व पंचों के लिए पंचायत प्रतिनिधि कल्याण कोष का गठन, जिला योजना में प्रधानों को प्रतिनिधित्व दिए जाने, आर्किटेक्ट फर्मों से विकास कार्य करवाने की छूट आदि कई अन्य सुविधाएं भी मिलेंगी। बता दें, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आने वाले 5 दिसंबर को राजधानी में ग्राम प्रधान के सम्मेलन में इस अधिकार फैसले का ऐलान भी कर सकते हैं। इन प्रस्तावों को अपर मुख्य सचिव मनोज सिंह और निदेशक आगे बढ़ाने में जुटे हुए हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से भी संगठन के प्रतिनिधियों की वार्ता हो चुकी है। संगठन के प्रवक्ता ललित शर्मा का कहना है कि मुख्यमंत्री ने वार्ता के दौरान उपरोक्त मांगों पर जल्द ही कार्रवाई किए जाने का आश्वासन भी दिया था। उन्होंने बताया कि गांव में विकास कार्य करवाने के लिए अभी ग्रामीण अभियंत्रण सेवा के इंजीनियरों से एस्टीमेट व एमबी बनवाई जाती है, जिसमें बड़े पैमाने पर कमीशन खारी होती है, जिससे विकास कार्यों की गुणवत्ता तक प्रभावित हो जाती है और तो और भ्रष्टाचार को भी बढ़ावा मिलता है। इसलिए पंचायती राज अधिनियम में यह प्रावधान सबसे अच्छा माना गया है, जिसे लागू भी कर दिया गया है। बता दें, ग्राम पंचायती अपने स्तर पर इससे तकनीकी सेवाएं भी ले सकती हैं। आपको बता दें, संगठन के प्रवक्ता ललित शर्मा ने कहा कि इसलिए ग्राम प्रधान संगठन की मांग रही है कि प्रधानों को आर्किटेक्ट फर्मों से एस्टीमेट बनवाकर कार्य करवाने की एमबी तैयार करवाकर भुगतान करवाया जाए। अगर इस मामले में किसी भी स्तर पर भ्रष्टाचार होता है तो उसके लिए संबंधित ग्राम प्रधान, पंचायत सचिव और आर्किटेक्ट फर्म को ही जिम्मेदार ठहराया जाएगा। आपको बता दें कि आगामी 5 दिसंबर को उनके संगठन के संस्थापक महावीर दत्त शर्मा की पुण्यतिथि है। इस बार यह पुण्यतिथि लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में मनाया जाएगा, जिसमें पूरे प्रदेश में करीब 2000 प्रधान प्रतिनिधि शामिल होंगे। इसी के आगे महावीर दत्त शर्मा ने बताया कि संगठन की अपेक्षा है कि 5 दिसंबर से पहले प्रदेश सरकार इन प्रस्तावों पर निर्णय लेने और इसे बाबत घोषणा पुण्यतिथि के कार्यक्रम में की जाए। आगे की न्यूज़ देखने के लिए आप देखते रहिए Asia News India.